और इधर चीन में उर्वरक की बढ़ती हुई कीमतों को देखते हुए चीन की सरकार ने Urea के निर्यात पर रोक लगा दी है। सभी fertiliser कंपनियों को Urea की Shipment रोकने के लिए कहा गया है। चीन के इस कदम का असर उन देशों में Urea की कीमत पर पड़ सकता है जो चीन से Urea का आयात करते हैं। भारत में भी चीन से Urea का Import होता है। आ, सर, अब चीन से Urea Export रुकने का भारत पर असर किस तरीके से देख रहे हैं?
चीन ने तगड़ा झटका दिया है। हालांकि चीन के निर्यात के आंकड़े बहुत खराब आए हैं। चीन की अपनी अर्थव्यवस्था में निर्यात में गिरावट है और उसके कारण चीन की अर्थव्यवस्था में मंदी है। लेकिन जी ट्वेंटी की बैठक के ठीक पीछे भारत में आ, कृषि उत्पादन में गिरावट के बीच चीन ने Urea का Export रोक दिया है। भारत का आ, से करीब भारत चीन से करीब दो लाख टन के आसपास Urea का का आयात करता है और भारत के Urea के आयात में चीन की एक महत्वपूर्ण हिस्सेदारी है। इसका असर हमें भारत के में Urea की कीमतों पर और आपूर्ति पर देखने को पड़ेगा मिलेगा। क्योंकि दुनिया का कोई बड़ा एक्सपोर्टर कंट्री अगर fertiliser के रॉ मटेरियल का उसका निर्यात रोकता है तो इसका सामान्य असर पूरी दुनिया में बाकी बाजार में कीमतों पर पड़ता है। और चीन के प्रमुख निर्यात में Urea निर्यात है पूरी दुनिया में, भारत में उसका भारत में उसका निर्यात दो लाख टन है। लेकिन अगर चीन के प्रमुख व्यापार भागीदारों को देखा जाए जो fertiliser Import करते हैं तो उनमें भारत शायद सबसे बड़ा भागीदार है। भारत का का fertiliser Import सबसे ज़्यादा है चीन से किसी एक देश के तौर पर। इसके बाद दूसरे नंबर पर कोरिया और तीसरे नंबर पर म्यांमार और ऑस्ट्रेलिया है।